Hello everyone, welcome to YES Academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आज इस video में भारत की नदियों से संबंधित 50 महत्वपूर्ण प्रश्न करने वाले हैं जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इस video को एक बार जरूर देख लीजिएगा एग्जाम में जाने से पहले। बहुत ही अच्छा सवाल जवाब है, आप लोग जरूर ध्यान से देखिएगा। और आप लोग की स्क्रीन पे एक सवाल दिखाई दे रहा है, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा देश की कौन सी नदी द्वारा बनाया जाता है? Option A Ganga Brahmaputra, B Narmada Tapti, C Yamuna Jamuna या डी गंगा गोदावरी। इसका आंसर आप सभी लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। बनता है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप लोगों को इसका आंसर इसी video में बता दिया जाएगा। तो चलिए बिना देर के video को शुरू करते हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ साथ आप लोग को video पसंद आए तो video को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चलिए video शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, बृहद गंगा के नाम से कौन सी नदी जानी जाती है? आप लोग चाहें तो video को पोस्ट कर करके आप लोग आंसर भी देते जाएंगे, एक प्रकार का आप लोग का टेस्ट भी हो जाएगा। ठीक है, तो आप लोग इसका आंसर बताना कि इसका आंसर क्या होगा। तो ऑप्शन आप लोग के सामने है, आप लोग बता रहे हैं गंगा, सरस्वती, पार्वती या गोदावरी। देखते कितने लोग से इसका आंसर बनता है। ध्यान दीजिएगा, इसका सही जवाब होगा गोदावरी को जो है बृहद गंगा के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन डी आप लोग का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सी हिमालय नदी नहीं है? ध्यान दीजिएगा, इनमें से कौन सी नदी है जो हिमालय नदी नहीं है? सही आंसर होगा नर्मदा नदी जो है ये हिमालय नदी नहीं है। ये भारत, और ध्यान दीजिएगा, भारत की सबसे सबसे लंबी पांचवी सबसे बड़ी नदी है। सबसे नम, पहले नंबर पे आती है गंगा नदी, जो भारत की सबसे लंबी नदी है, यानी बड़ी नदी है। ठीक है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत सारे स्टेट पीएससी एग्जाम में पूछा जा चुका है। बिहार का शोक किस नदी को बोला जाता है? ध्यान दीजिएगा, बिहार का शोक जो है कोसी नदी को बोला जाता है। कौन सी नदी को? कोसी नदी को बोला जाता है, यानी ऑप्शन आप लोग क्या सी सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस नदी को पौराणिक नदी भी कहा जाता है? किस नदी को पौराणिक नदी कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पौराणिक नदी जो है सिंधु नदी को जो है पौराणिक नदी कहा जाता है। किस नदी को? सिंधु नदी को जो है पौराणिक नदी कहा जाता है। अगला सवाल है, सिंधु नदी का उद्गम कहां से हुआ है? I hope सभी लोगों को पता होगा। सिंधु नदी का उद्गम जो है ये तिब्बत से हुआ। कहां से? तिब्बत से, यानी ऑप्शन सी आप लोगों का सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल लेते हैं, अपना मार्ग परिवर्तित करने के लिए कौन सी नदी प्रसिद्ध है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको मार्ग परिवर्तित करने वाली नदी भी बोला जाता है। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा कोसी नदी को ही अपना मार्ग परिवर्तित करने वाली नदी बोला जाता है। ऑप्शन ए आप लोग का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल है, महाराष्ट्र राज्य का नगर नासिक किस नदी के किनारे स्थित है? महाराष्ट्र राज्य का जो नगर नासिक है यह किस नदी के किनारे स्थित है? महाराष्ट्र राज्य का जो नगर नासिक है ये गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। कौन सी? गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। और आप लोग बता दूं कौन सा शहर कौन सी नदी के किनारे स्थित है, इससे रिलेटेड भी ऑलरेडी चैनल पर वीडियो अपलोड हो चुके हैं, आप लोग नहीं देखें तो आप लोग जाकर देख सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण है, एक या दो क्वेश्चन उस टॉपिक से भी पूछे जा सकते हैं। नदियों से रिलेटेड है या नदी पूछ लिया जाएगा, या कौन सा शहर कौन सी नदी किनारे स्थित है ऐसे पूछे जाते हैं, या कौन सा शहर के किनारे कौन सी नदी बहती है, ऐसे भी क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। अगला सवाल है, कौन सी नदी दो राज्यों के बीच कावेरी जल विवाद चल रहा है? कावेरी जो नदी है उसमें कौन से दो राज्यों के बीच जो है जल विवाद चल रहा है? I hope सभी लोगों को पता है होगा, ये कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच चल रहा है। कौन से? कर्नाटक और तमिलनाडु, यानी ऑप्शन बी आप लोग का सही आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन बी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु नदी भारत में किस राज्य से प्रवेश करती है? सिंधु नदी जो भारत में किस राज्य में से प्रवेश करती है? ध्यान दीजिएगा, यह जम्मू कश्मीर राज्य से प्रवेश करती है। कौन से राज्य से? जम्मू कश्मीर राज्य से प्रवेश करती है। अगला सवाल है, कपिल धारा जलप्रपात कौन से नदी पर स्थित है? <clears throat> सॉरी, कपिल धारा जो जलप्रपात है ये आप लोग के नर्मदा नदी पर स्थित है। कौन से नदी पर? नर्मदा नदी पर स्थित है। आप लोगों को ध्यान रखना, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। और चलिए आप लोग से क्वेश्चन पूछ लेते हैं, बहुत ही अच्छा सवाल है। कपिल धारा जो जलप्रपात है ये नर्मदा नदी पर तो स्थित है, लेकिन कहाँ पर, कहाँ पर ये बनता है, उस जगह का नाम आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखना है। देखते हैं कितने लोगों से बनता है कि जलप्रपात जो है कपिल जलप्रपात कहाँ, यानी किस जिले में बनता है। आप लोग कमेंट बॉक्स जिले का नाम लिख दीजिए, बस जगह का नाम मत लीजिए, आप लोग जिले का नाम लिख दीजिए कि कौन से जिले में जलप्रपात बनता है। अगला सवाल है, सिंधु नदी कहाँ जाकर गिरती है? सिंधु नदी जो है कहाँ जाकर गिरती है? सिंधु नदी जो है अरब सागर में जाकर गिरती है। कहाँ पे? अरब सागर में जाकर मिल जाती है। अगला सवाल है, ओडिशा का शोक किस नदी को कहा जाता है? ओडिशा का शोक जो है किस नदी को बोला जाता है? ओडिशा का नोक जो है ब्राह्मणी नदी को बोला जाता है। उसी का ओडिशा का शोक जो है ब्राह्मणी नदी को, बिहार का शोक गोदावरी नदी को, सॉरी कोसी नदी को बोला जाता है। आप लोग ध्यान रखना, बिहार का शोक कोसी नदी को और ओडिशा का शोक ब्राह्मणी नदी को बोला जाता है। आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट सवाल है, भारत का कौन सा शहर सिंधु नदी के तट पर बसा हुआ है? भारत का कौन सा शहर जो है सिंधु नदी के तट पर बसा हुआ है? ये लेह जो है ये सिंधु नदी के तट पर बसा हुआ है। अगला सवाल है, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा देश की कौन सी नदी द्वारा बनता है? विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा जो है ये गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा बनता है। कौन सी नदी? गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा बनता है। आप लोग ध्यान रखना, एक क्वेश्चन आप लोग से पूछा गया था, ऑप्शन ए आप लोग का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन को ध्यान से देख लीजिए और वीडियो को रोक लीजिए, आप लोग ज्यादा टाइम लगे तो। ठीक है, अगला सवाल है, सिंधु नदी कुल लंबाई कितनी है? आई होप सभी लोगों को पता होगा, सिंधु नदी कुल लंबाई है 3180 किलोमीटर। कितनी है? 3180 किलोमीटर। अगला सवाल है, किस स्थान पर भागीरथी और अलकनंदा मिलकर गंगा नदी का निर्माण करती हैं? आप लोग पता होना चाहिए भागीरथी नदी और अलकनंदा नदी मिलकर ही गंगा नदी का निर्माण होता है। तो यह निर्माण कौन से जगह पर होता है, किस स्थान पर होता है, उस जगह का नाम यानी उस स्थान का नाम आप लोग को बताना है। ध्यान दीजिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ये होता है देवप्रयाग में। कहाँ पे? देवप्रयाग, यानी ऑप्शन बी आप लोग का सही आंसर होगा। जहां पर अलकनंदा और भागीरथी मिलती है उस जगह का नाम देवप्रयाग है, जहां से गंगा का निर्माण होता है। अगला सवाल है, बंगाल का शोक किस नदी को बोला? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप लोग बिहार का शोक पता चल गया, उड़ीसा का शोक पता चल गया, अब आप लोग बताना बंगाल का शोक किस नदी को बोला जाता है। इसको बंगाल का शोक आप लोग बताना है किस नदी को बोला जाता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग को ध्यान रखना है। बंगाल का शोक जो है ये गोदावरी सॉरी दामोदर नदी को बोला जाता है। किस नदी को? दामोदर नदी को बोला जाता है। उड़ीसा का शोक ब्राह्मणी नदी को, ध्यान दीजिएगा, आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। और बिहार का शोक कोसी नदी को और बंगाल का शोक दामोदर नदी को बोला जाता है। आप लोग ध्यान रखना, ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है, निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थल भारत में नहीं है? किस नदी का उद्गम स्थल जो भारत में नहीं है, आप लोग बताना है। ध्यान दीजिएगा, इसका राइट आंसर होगा ब्रह्मपुत्र नदी का। कौन सी? ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम जो है भारत से नहीं है। ऑप्शन डी आप लोग का सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, भारत की सबसे पवित्र नदी किसे माना जाता है? I hope सभी लोगों को इसका आंसर पता होगा, नहीं पता है तो आप लोग इसका आंसर खुद ढूंढिए। आप लोग हमेशा जैसे ये क्वेश्चन नहीं बनेगा, बहुत ही गलत बात है। चलिए, इसका आंसर आप लोग नहीं बता रहे, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिए, देखते हैं कितने लोगों से बनता है। भारत की सबसे पवित्र नदी किसे माना जाता है? नर्मदा, यमुना, पार्वती या गंगा? इसका आंसर सभी लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा, ठीक है। अगला सवाल है, तिब्बत में किस नदी को सांगपो के नाम से जाना जाता है? तिब्बत में किस नदी को जो है सांगपो के नाम से जाना जाता है? ब्रह्मपुत्र नदी को जो है सांगपो के नाम से जाना जाता है। किस नदी को? ब्रह्मपुत्र नदी को जो है सांगपो के नाम से जाना जाता है। अगला सवाल है, बांग्लादेश में गंगा को किस नाम से जाना जाता है? बांग्लादेश में जो गंगा को ये पद्मा नाम से जाना जाता है। किस नाम से? पद्मा नाम से जाना जाता है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी डेल्टा का निर्माण नहीं करती है? ध्यान दीजिएगा, डेल्टा का निर्माण नहीं करती है। इसमें सही आंसर होगा ताप्ती नदी जो है डेल्टा का निर्माण नहीं करती है। ध्यान दीजिएगा, ताप्ती नदी जो है एस्चुरी का निर्माण करती है, न कि डेल्टा का, ठीक है। अगला सवाल है, किस राज्य में सांगपो नदी भारत में प्रवाहित होती है? कौन से राज्य में ये प्रवाहित होती है? अरुणाचल प्रदेश में। कहां से? अरुणाचल प्रदेश से। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस राज्य में नर्मदा नदी हिस्सा नहीं है?
निम्नलिखित में किस राज्य में नर्मदा नदी का हिस्सा नहीं है? गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश। इसका सही आंसर क्या होगा आप लोग बता दीजिए, छत्तीसगढ़ का हिस्सा नहीं है। ठीक है, ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है जमुना के, ध्यान दीजिएगा बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जमुना के नाम से भारत की कौन सी नदी बांग्लादेश में प्रसिद्ध है? जमुना के नाम से भारत में कौन सी, भारत की कौन सी नदी जो है बांग्लादेश में प्रसिद्ध है? ध्यान दीजिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ये जमुना नाम से ब्रह्मपुत्र नदी जो है, ये ब्रह्मपुत्र नदी जो है जमुना के नाम से प्रसिद्ध है। कहाँ पे? बांग्लादेश में। अब बांग्लादेश में गंगा को क्या बोलता है? गंगा को जो है, ये गंगा को पद्मा नाम से बना दिया। ये भी ध्यान देना, दो नदियां हैं, गंगा को बांग्लादेश में पद्मा बोला जाता है और जमुना, ब्रह्मपुत्र को जमुना बोला जाता है। आप लोग इसको जरूर याद रखना, इसमें कंफ्यूजन होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रायद्वीपीय भारत की नदी अरब सागर में नहीं गिरती है? ध्यान दीजिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसका सही आंसर हो जाएगा कावेरी नदी जो है ये अरब सागर में नहीं गिरती है। नर्मदा, ताप्ती और पेरियार नदी जो है अरब सागर में गिरती हैं। अगला सवाल है, भारत की दूसरी गंगा के नाम से कौन सी नदी प्रसिद्ध है? भारत की दूसरी गंगा के नाम से कौन सी नदी प्रसिद्ध है? इसका सही आंसर होगा भारत की दूसरी गंगा के नाम से प्रसिद्ध नदी है यह है कावेरी नदी। कौन सी? कावेरी नदी, आप लोग को ध्यान रखना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, भारत में कौन सी नदी खुला नाला नाम से प्रसिद्ध है? भारत की कौन सी नदी खुला नाला के नाम से प्रसिद्ध है? इसका सही आंसर होगा यमुना नदी। कौन सी? यमुना नदी जो है खुला नाला के नाम से प्रसिद्ध है। ऑप्शन डी आप लोग का सही आंसर हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन आप लोग सामने है, कौन सी नदी दक्षिण गंगा के नाम से प्रसिद्ध है? कौन सी नदी दक्षिण की गंगा के नाम से प्रसिद्ध है? सही आंसर हो जाएगा गोदावरी नदी जो है दक्षिण गंगा के नाम से प्रसिद्ध है। ऑप्शन सी आप लोग का सही आंसर हो जाएगा। तो यह है नदी से रिलेटेड 50 महत्वपूर्ण प्रश्न। आप लोगों को यह वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर शेयर कीजिएगा और किसी भी टॉपिक पर आप लोग को वीडियो भी चाहिए आप लोग कमेंट करके बताइएगा, आप लोग को प्रोवाइड कराने की कोशिश जरूर की जाएगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।